आज हम चर्चा करने जा रहे हैं ग्रंथालियों और सूचना केंद्रों के प्रकार के बारे में पिछले पार्ट में हमने पढ़ा कि ग्रंथाले की अफशक्ता जो हैं वो हमारे समाज में किस-किस तरीके से होती है गरंथाले का क्या महत्व है समाज के लिए और गरंथाले के जो कारे हैं वह समाज में किस तरीके से आर्थिक, सांस्कृतिक और सैक्षिक विकास में महत्वपुन योगदान देते हैं अगर आप देखें तो गरंथाले लोगों की साक्षरता में वृद्धी करता है गृन्थाले को सेवाओं से लोगों को ग्यान और कोशल वे उत्पादक्ता में साकरत्मक वृद्धी कराता है जिसके कारण कसी वेक रास्ट के विकास में एक गृन्थाले का बहुत ही बड़ा रोल होता है अगर आप संसार में देखें गरन्थाले कई परकार के होते हैं और जैसे कि हम इस आज के पार्ट में विबिन परकार के गरन्थाले के बारे में चर्चा करेंगे आज इस पार्ट में जो हम पढ़ने जा रहे हैं उसका मेन उदेशया है गरंथाले के प्रकार की पैचान करना कि कितनी तरह के जो गरंथाले हैं वो होते हैं जैसे कि सारुजनी गरंथाले जिसके बारे में हम अभी आगे विस्तार से चर्चा करेंगे इसके बाद सैक्षिक, विस्षिष्ट और रास्ट्रिय गरंथाले जो है वो हमारे आज की समय में उपलत हैं इसके अलावा हम गरंथाले वर्गी करन के मानकों के बारे में भी हम डिसकस करेंगे और इसमें हम प्रतिक प्रकार के गरंथालों के उदेशयों, कार्यों और सेवाओं का वर्णन जो है प्तेएक परकार के गरनथाले के उधारन दे सकने में भी सक्षम होंगे तो सिक्षारतियो, आज जैसे कि मैंने आपको बताया कि गरनथाले के चार परकार होते हैं पहला सेक्षिक गरंथाले होता है जो कि शिक्शा संस्थानों से जूड़ा होता है दूसरा सारजनिक क्रन्थाले होता है जिसको हम Public Library के नाम से जानते हैं जिसको कि किसी भी देश की सरकार किसी एक कानून के अंदरगत बनाती है इसके अलावा Viscist जिसको कि हम Special Library के नाम से जानते हैं Special Libraries या फिर Viscist गन्थाले कुछ इस तरीके के गन्थाले होते हैं जो कि कुछ specialized, special institutions जो कि research और development में किसी एक देश में या किसी एक particular subject के ओपर development करते हैं, उस अपने institute के साथ बनाया जाते हैं, इसके बाद राष्टिय पुस्तकाले होते हैं, जो कि चोथी तरीके की पुस्तकाले हो, और actually में राष्टिय पुस्तकाले की अगर हम बात करें, तो आएए हम सबसे पहले सारजनी करंथाले के बारे में चर्चा करते हैं, जो कि एक राष्टिय पुस्तकाले हो सकते हैं, और वो पुस्तकाले जो है, बेसिकली किसी एक देश में print होने वाले, publish होने वाले, जितने भी literature है, जितना भी सामगरी है, print सामगरी या फिर non-print सामगर करने के लिए इस तरीके के गरंथाले को बनाया जाता है, तो आएए हम सबसे पहले सारजनी करंथाले के बारे में चर्चा करते हैं, अगर हम सारजनीक, जैसे कि आप नाम से जान रहे हैं, कि सारजनीक मतलब public, ये एक इस तरीके का गरंथाले होता है, जो सभी जनता के और यह समाज के कल्यान में एक बहुत ही मैतरपूर्ण भूमिका नेबाती है अगर आप सारवजनी करन्थाले के विकास के लिए चर्चा करें तो इसके बहुत सारे कारक हैं जैसे कि अगर सारवजनी करन्थाले को खोलने का जो प्रमुकुदेशा है वो जनता को ग्यान के लिए प्रिडित करना है ताकि वो अपने रोज की जो कारय विदी है कारय परणाली है उसमें सक्षमता प्राप्त करने के लिए ग्यान की प्राप्ती करें इसके अलावा स्वय शिक्षा के माद्यम से शाक्सरता का स्तर सुधारने के लिए भी सारजुनिक रंताले का बहुत ही बड़ा रोल होता है जैसे कि स्वय शिक्षा मतलब self-learning क्योंकि आप जानते हैं कि बहुत सारे जैसे कि National Institute of Open Schooling की है अगर हम बात करें तो ये self-learning को बढ़ावा देता है और self-learning के लिए आप जो है में enroll कर सकते हैं और इसी तरीके से जो सारजुनिक विद्धाले हैं जैसे कि किसी भी self-learning के लिए शिक्षा के लिए enroll किसी भी भारत के किसी भी कोने से करा सकते हैं तो उस तरीके से आपको वहां की पढ़ाई को सारजनी करंथाले का बहुत बड़ा रोल होता है क्योंकि आप जैसे देखेंगे कि अगर आपको कोई कोई information आपको चाहिए और आप किसी institution से या फिर आप किसी institution या फिर किसी एक organization से आप जुड़े नहीं हुए और आपको सूचना चाहिए तो सारजनी करंथाले जो है उसका एक बहुत ही बड़ा रोल होता है एक आम इंसान के जिंदगी में इसके लावा आप देखेंगे कि सारजनी करंथाले जो है बहुत ही जादा उपयोगी माना जाता है तो अगर हम देखेंगे इतने सारेσιों के बिहाफ पर की सारजने गरंथाले होता क्या है तो हम नतीजे पर पहुँचेंगे कि सारजने गरंथाले जो है वो एक गैर लाब के गरंथाले है क्योंकि उसमें कोई profit making के लिए नहीं even non profit making के लिए इसको बनाया जाता है और जिसकी स्थापना जिसको की बनाया जाता है जनता की उपयोग के लिए और जनता की उपयोग के लिए कैसे बनाया जाता है जनता की निधी द्वारा जैसे की जनता के ही पैसों के द्वारा दूशे शब्दों में हम कहा सकते है सारजने गरंथाले जो है जनता के द्वारा जनता के हित के लिए, जनता के लिए संचालित होते हैं और यहां प्रतियक नागरिक जो है बिना किसी बेदभाव के जैसे कि जन, जाती, रंग, लिंग, समाज, आर्थिक और सैक्षिक्स तरके निशुर्क सेवा प्रदान करने के लिए सारजुनी गरंथालों को खुला जाता है आमतोर पर अगर आप देखेंगे कि सभी प्रकार के गरंथालों को पांच उदोष्य होते हैं जिसे की शिक्षा, एजुकेशन के लिए, सूचना मतलब इन्फोर्मिशन के लिए मनोरंजन मतलब एंटर्टेन्मेंट के लिए, सूंदर परशिंशा और अनुसंधान मतलब रिसर्च के लिए तो इसके लिए अगर आप उधारन अगर हम देखेंगे तो सैक्षिक गरंथाले जो है उसका जो मुखे उपयोग है वो तो शिक्षा के लिए होता है या फिर रिसर्च के लिए होता है और व्रसिस्ट गरंथाले जो है जैसे कि हमने अभी शुरुआत में बताया था व्रसिस्ट या फिर स्पेशल गरंथाले जो है उसका जो इस्तेमाल है वो special research ये high level के research के लिए किया जाता है और लेकिन मगर आप सभी चीज़ों को देखें सारजनिक गरंथाले एक इस तरीके का पुस्तकाले है जिसका परियोग शिक्षा के लिए भी किया जाता है उसका परियोग higher education के लिए भी किया जाता है उसका research and development के लिए भी इस सारजनिक गरंथाले का परियोग किया जाता है तो ये सारजनिक गरंथाले का जो concept है ये आया कहां से देखिए अगर आप इसके concept में और आप इसकी history में जाएंगे तो 1949 में actually में सारजनिक गरंथाले manifesto जो है वो UNESCO ने release किया था इसको बनाया था और उसके बाद 1972 में इसको संशोजित किया गया शिक्षारतियों देखिए ये जो तिथिया है ये बहुत important होती है क्योंकि जब भी आप कभी अपने course को पूरा करने के बाद किसी written test के ले जाएंगे इंटरू के ले जाएंगे प्रजेंट करती है जिसको कि हम इंटरनेशनल federation of library association इवं federation इफला कहते है उसके सहयोग से UNESCO ने एक सारजनी करन्थाले गोशना पतर तियार किया 1994 में और इस गोशना पतर के एक्शली में व्यापक रूप से सभी देशों द्वारा सभिकार किया गया भी UN के मेंबर थे और यह सारजनी करन्थाले की अगर आप देखेंगे इसके उदेशे और गतिविदिया और सेवा इन सब के लिए इस गोशना पतर को इस्तिमाल किया जाता है तो देखेंगे कि इसका बेसिकली उदेशे क्या है यह किसलिए इसको बनाया जाता है तो अगर आप इस चीज़ को जानना चाहेंगे कि सारजनी करन्थाले को क्यों बनाया गया है तो इसके लिए बहुत सारे जो तथें इसको हम अभी डिसकुस करने वाले हैं जैसे बालेकाल से ही बच्चों को पाथन शम्ता तथा पाथे रुची जिसको कि हम इंग्लिश में कहेंगे इंकल्केटिंग और ब्रीडिंग हैविट एमंग स्टूडेंस तो इसको बढ़ाने के लिए सारजनी करन्थाले जो है इसको बनाया गया इसको स्टेबलिश किया गया यह इसका एक मुख्य उदेश्य था इसके अलावा जो दूसरा हमारा उदेश्य है जो सारजनी करन्थाले का रहेगा वो है व्यक्तिकर तथा स्वय संचालित शिक्षा के सासाथ ओपचारिक शिक्षा को समर्थन देना मतलब जैसे कि अगर हम इंग्लिश को यूज करेंगे तो इसमें परसनल और जो सेल्फ लर्निंग जो है एजुकिशन जो है उसके लिए भी हमारा सारजनी करन्थाले का जो बनाने का जो मकसद है वो यूज किया गया इसके व्यक्तिकत सारजनीक विकास के लिए बाल था, यूवव के कालपनिक था सारजनीक परतिवा के प्रसाहन करने के लिए इसके लावा संस्कृतिक परमपराओ कलापरेम विग्यानिक उपलबदी था नव परिवरतन के परतिजागरू करने के लिए आप डेखेंगे इसके लावा इसके बहुत सारे उदेशे हैं जो कि सारजनी करंथाले को बनाया जाना पड़ा जैसे कि बहुत सारे नागरिकों को सभी प्रकार की सामोधिक सूचना है चाहिए होती हैं तो आप नॉर्मली जो नागरिक है वो जो जो लाइबरी जो नहीं जा सकती तो सारजनी करंथाले को उस समय में इसका व्यक्ति उनको साक्षर्ता संबंदी मदद देने के लिए और बाकी दूसरी गतिविदिया और योजनाए है उसमें भाग लेने के लिए भी सारजनी करंथाले को बनाया गया है अगर हम संक्षेप में कहना चाहिए कि सारजनी करंथाले होते क्या है तो हम देखेंगे कि UNESCO जो अपनी public library घोशना पत्र को तियार किया है उसमें जो main जो भूमिका जो है जो साजनी करंथाले निभाती है या निभाने वाले है या निभाती है ये शेवाच्षित्र जो है वो है सूचना केंदर ये as a information center आपको मतलब आप इसको देख सकते हैं आप इसको स्वय शिक्षा केंदर की तरह देख सकते हैं इसके लावा आप इसको संस्कृतिक केंदर की तरह भी देख सकते हैं और स्थानिय संस्कृतिक सामगरी केंदर की तरह भी आप इसको देख सकते हैं देखिए जैसे कि हमने भी डिसकस किया साजनी करंथाले के उदेशे में कारे के बारे में अब देखे जैसे कि अभी तो हमने डिस्कस किया कि सारजुनी करन्थाले होते क्या हैं, मगर कि आपने कभी अपने घर के आसपास या आप जा रहते हैं उस शेतर के आसपास या अपने राज्ये में देखा है कि कोई सारजुनी करन्थाले है, देखे अगर आप दिल्ली में र है उस library की books को even आजकल तो digital material भी वहाँ पर available है जिसके थुरू आप जो है लाबानवित हो सकते हैं इसके अलाबा पटना की ए खुदा बख्ष oriental public library है जिसको कि ancient library बहुत पुरानी library माना जाता है और वहाँ उसको भी general public जो है वो access कर सकती है इसके बाद कौना मेरा public library है जो की चिन्नाई में available है और ये जो कौना मेरा public library है चिन्नाई में available है ये भी ancient literature के लिए बहुत ही famous है तो ये तो हमने discuss किया था public library के बारे में अब हम जो दूसरी तरीके की library को discuss करने जा रहे हैं वो हैं सेक्षिक गरंथाले और किसी भी आप जानते हैं कि किसी भी सेक्षिक संस्थान के गरंथाले की कितनी भूमिका होती है उस संस्थान के विकास के लिए उसमें अगर कोई भी सेक्षिक संस्थान है तो उसकी जो rating है उसको जो हम तुलना करते हैं उसको जो मापते हैं उसमें उसकी library उसकी भूमिका को भी हम बहुत अच्छी तरीके से उसकी शमता को अनूप करते हैं और अगर किसी सेक्षिक संस्थान की library बहुत अच्छी है ग्रंथाले बहुत अच्छा है तो हम यह मानते हैं कि उस सेक्षिक संस्थान का जो स्थर है वह बहुत ही बड़ा होत अब देखे जो सेक्षिक संस्तान है इसमें चार तरह के उभोगता होते हैं जो कि सिक्षा के स्थर के अनुरूब जो है जो उपयोगताओं को सेवा प्रदान की जाती है यह होते हैं विध्यारती कौन-कौन से हम इसको कह सकते हैं कि कितने तरीके के यूजर जो हैं एक सेक्ष करें तो गरंथाले के प्रकार के अनुसार उनके उदेश्यकारे विध्सोर्स, योगता, पदवर, करमचारी को कि संख्या भिन-बिन होती है और क्योंकि अलग-अलग तरीके की शिक्षक संस्तान होते हैं कि कुछ चोटे होते हैं कुछ बड़े होते हैं अभी हम आगे इसक जो हैं जुड़े होते हैं दूसरे होते हैं महाविध्याले गरंथाले जो कि जिसको कि हम कॉलेज लाइब्रेरीज बोलते हैं महाविध्याले गरंथाले होते हैं जहां पर की बच्चों को जो की अब हायर स्टेडी की तरफ जा रहे हैं स्कूल के बाद वहां की सर्विसेज वहां की सेवाओं के लिए जिस गरंथाले को बनाया जाता है तिसीर तरीके के जो गरंथाले हैं वो विश्विद्धाले गरंथाले हैं जो कि उनिवस्टी लाइडरी के नाम से जानते हैं और ये high class और intensive research के लिए इन विश्विद्धालों को बनाया जाता है तो आईए सबसे पहले हम विद्धाले गरंथाले के बारे में discuss करते हैं विद्धालों को जो भी शिक्षा वे प्रतान करते हैं उस शिक्षा स्तर के अदार पर हमें चार समों में विभाजित किया जा सकता है जैसे कि अगर आप देखेंगे विद्याले जो है वो प्राथ्मिक विद्याले होते हैं एक मिडल होते हैं प्राथ्मिक तक की शिक्षा वाले होते हैं मिडल होते हैं जो की आठवी तक होते हैं एक मादमिक होते हैं जो दसवी तक होते हैं और इसके लावा वरिष्ट मादमिक जो main udashya होता है वो बच्चों के अंदर पुश्टोकों को पढ़ने की अभीरूची जागर्फ करना होता है। इसके इलावा पुश्टोकों के परदी उनका प्रेयम को बढ़ताना होता है और विद्ध्याले ग्रंध्याले अगर आप देखेंगे इसलिए विद्याले गरंथाले जो होते हैं उनकी जो value है उनका जो काम है उनका जो responsibilities है वो बहुत ही high होती है तो आप देखेंगे कि विद्याले गरंथाले जो इनके बहुत सारे कारे होते हैं जैसे कि छात्रों शिक्षाओं के लिए ग्यान प्राप्तियम, शिक्षन हेतू, उत्तम संग्रय को निर्मान करना, संग्रहीत सामगरी को उचित व्यविस्तित एवं प्रदर्शन करना, कारात बहुतिक सुविदाय, जैसे भवन, फरनिचर और उपकरण, उपलब्त कराना और योगया प्रतिबत करमचारियों के नियुक्तियु करना तो आप देखेंगी जो विद्याले होते हैं, इसमें जो लाइबरीज होते हैं, विद्याले गरंथाले होते हैं, इनकी जो सेवाई होते हैं, वो भिन-भिन तरह की जो सेवाई हैं वो प्रतान करते हैं, जैसे आगम निरगम जिसको कि हम इशु रिटन कहते हैं, अध्यन ज इसको की study area के बारे में हम कह सकते हैं, इसके लावा संदर्व सेवा जैसे की reference services कह सकते हैं, और इसके लावा चातरों में पुस्त के बै अन्या पाथे करम से related जो भी समगरी है, उसको पढ़ाने में की अभुरुजी के उदेश्य से उनका मारदर्शन वे परामर्श परदाद क देखेंगे, आप ऐसे तो आप भारत के जिस भी चेतर में होंगे, आप के स्कूल होंगे, स्कूल के विद्याले के अंदर लाइबररी होगे, आप उसका example दे सकते हैं, बड जैसे कि आप अगर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली पब्लिक स्कूल की जो लाइबररी है, दिल् महाविद्याले गरंथाले है, जिसको हम कॉलेज लाइबरी के नाम से जाना जा सकते हैं, अब देखें महाविद्याले जिस तर पर जब स्कूल से बच्चे महाविद्याले में आते हैं, तो एक नई चुनोती के साथ आते हैं, क्योंकि स्कूल के अंदर जो पच्चे होते है एक class के अंदर बहुत कम होते है बट महाविधाले में क्या होता है कि बच्चों की संख्या जो है class में युओअ की संख्या मैं कहूंगा युओअ की संख्या जえば गूठřा बढ़ जाती है उस case में जो महाविधाले ग्रंधाले है वो बहुत ही ज़्यादा सामने आ जाता है तो actually में महाविदाले गरंथाले मतलब college library को भी हम चार पार्ट में divide कर सकते हैं जैसे junior महाविदाले है, degree महाविदाले है सनातोतकर महाविदाले है और website महाविदाले होता है अगर हम महाविदाले गरंथाले की बात करें तो इसके भी कुछ उदेशे होते हैं जैसे कि महाविदाले जो college, library होती है इसमें जो enrolled student होते हैं जो नामंकित student होते हैं या फिर उनके जो शिक्षक होते हैं उनके जो अलग-अलग तरीके की विश्य होते हैं उसकी गहन जानकारी रखना और ताकि students को क्या चाहिए वो documents जो है वो जो किताबी है वो उन तक पहुचाना इसके लावा उस शिक्षा और स्वे अध्यन के लिए छात्रों का मारदर्शन करना भी महाविदाले गरंथाले के उदेशे होते हैं इसके लावा आप देखेंगे चात्रों को विभिन व्यवसाए जैसे की विधी लौ के बारे में आयूर विज्यान मेडिकल के बारे में या फिर अभियांतरी अथा प्रद्योगी की इत्यादी में प्रिक्षित करने के लिए इन महाविदाले लाइब्रेरी की बहुत ही बड़ी भुमिका होती है अगर आप महाविदाले गरन्थाले की बात करें तो महाविदाले गरन्थाले बहुत सारे कारे करती है जैसे की शिक्षा क्या चात्रों को पढ़ने के लिए अध्यन करने के लिए अनुसंदान करने के लिए जो भी literature जिस भी book की या जिस भी advanced material के requirement उड़ती है वो उसको provide कराते हैं इसके लावा कुछ भूतिक सुविदाय जैसे की बैट कर आपको पढ़ना है या फिर कुछ furniture अच्छा furniture जिस पे आप बैट के comfortably पढ़ सकते हैं या फिर आपका उपकरण आदी उपलब कराने के अभी ये कारे करते हैं इसके लावा गरंथाले की अंदर संदर पुस्तकों की व्यापाक मतलब reference books की जो है व्यवस्ता कराना भी महाविदाले गरंथाले की एक बहुत ही बड़ी छेतर प्रणालीब के अंदर अंतरगात आता है तो अब आप देखेंगे कि महाविदाले जो की कॉलेज गरंथाले उसकी जो सेवाएं हैं वो बहुत ही simple होता है जो भी student है उनको जो जितने भी enrolled student है उनको आपको जो है उनके subjects related advanced किताबे आपको provide करानी है उनको सामगरी provide करानी है जिससे कि सूचना, संदर और कुछ reference services और SDI services जो होते हैं उनका role शुरू हो जाता है इसके अलावा किसी एक particular subject पर नवीन पुस्तकों को प्रदरिशित करना और या फिर multimedia सामगरी की सूचित तयार करना ताकि students जो है उनको जो अपने interest से related चीज़े है वो असानी से मिल सके इसके इसके इलावा school library और विद्याले library और सामगरी जैसे कि मैंने आपको बताया इसके लिए इसकी requirement जो है वो बहुत ज्यादा जो है इस महाविद्याले गरंथाले में होती है लेकि स्कूल library में जो है या विद्याले libraries के अंदर इतना ज्यादा हमें किसी समीती की या फिर किसी एक committee की requirement नहीं हो तो ही बट अगर आप देखेंगे महाविद्याले गरंथाले इसमें गरंथाले समीती होती है जो कि बहुत ही important होती है इस गरंथाले समीती में जो उस किसी गरंथाले का प्रधाना चारे है वो समीती के अध्यक्ष होते है उसके बाद इस समीती के अंदर librarian जो है वो as a secretary वो इसमें काम करता है और कि कुछ वरिष्ट अधियापक और कभी-कभी महा विद्धाले के बाहर के कुछ ग्रंथाले, मतलब लाइबरी इंफॉर्मिशन साइंस की जो स्पेसिलिस्ट है उनको रखा जाता है और जैसे भी जितना भी रोज का जो मेटिरियल आपको चाहिए होता है जो भी कितावे उसमें प्रक्यूर करनी है, बुक्स प्रक्यूर करनी है या कौन-कौन सी सर्विसे सेवाए हमें देनी है इन सब की जो डिसिजन है वो इस ग्रंथाले समीति के लिए दिया जाता है और कॉलेज ग्रंथाले जो सबसे महतुपूर्ण बात है कि उनका जो फंड है, उनके लिए जो ग्रांट है वो यूर्श्टी ग्रांट कमिशन से प्राप्त होती है और कभी-कभी राजय सरकार से भी ये अनुदान प्राप्त होता है और इसके लावब जो स्टूडेंट से फीस ले जाती है और चातरों से जो जुर्बाना प्राप्त किया जाता है यह जुर्बाना इसके funding के लिए library को manage करने के लिए इस्तेमाल की जाती है अगर हम महाविदाले ग्रांटाले की उदेश देखेंगे तो जैसे कि करोडी मल महाविदाले ग्रांटाले है दिल्ली आप देखेंगे वो जो है एक college जो है महाविदाले क्रोणिमल उसके साथ attached है इसके अलावा लक्षमी बाई महाविदाले गरंथाले इसका एक example है इसके अलावा जो सरकारी प्रद्योगी महाविदाले गरंथाले कोईमबर टूर है वो भी इसका एक सजक उधारन है तो अब सेक्षिक गरंथाले में हम विश्विदाले गरंथाले के बारे में जानेंगे विश्विदाले मतलब university आप देखेंगे 1947 के बाद से ही जो university है उसकी development जो है बहुत तेजी से के साथ देखेंगे अभी central universities जो है केंद्रे विदाले जो है ये भी बहुत सारे अलग- universities को बनाया जा रहा है अब देखें विश्विदाले की जो गरंथाले है इसके जो रोल है ये बहुत ही अलग तरीके से होते हैं अगर आप देखेंगे कि विश्विदाले गरंथाले जो है उनके लक्षे और उदेशे जो है उनको पूरा करने के लिए उनको उसकी जो services है उ advanced knowledge उसको चाहिए तो जो विश्विदाले गरंथाले है उसका जो रोल है वो बहुत ही मैतवपूर्ण है और इसकी जो services है इसकी जो कारे है ये बहुत ही अलग तरीके के होते हैं तो अगर आप कारे देखें तो जो विश्विदाले गरंथाले है ये ज्ञान प्राप्ती के लिए शिक्षक्सोत तथा प्रकाशन इत्यादी में जो है वो मदद करता है इसके लावा ये ग्रंथाले में संग्रही सामगरी को पाठकों के उपयोग के लिए व्यवस्तित करता है देखिए इसमें जो पहले वाली लाइब्रेरी थी उसके अंदर किसी भी इंफोर्मेशन को convert करके या abstracting या indexing करके provide कराने का provision नहीं था बट विश्विदाले को ऐसा कराना पड़ता है विश्विदाले ग्रंथाले को ऐसा कराना पड़ता है ताकि छात्रों को सटिक information मिल पाए इसके लावा आप देखेंगे कि विश्विदाले ग्रंथाले जो है इसके अंदर बहु इसमें शुरू हो जाता है इसके लाव आप देखेंगे इसमें जो बहुत सारी नहीं नहीं तरीके की जो advanced literature है जो की एक शोद करता को एक enrolled शोद करता को या फिर एक teacher को चाहिए वो इसमें बहुत अच्छे से जो है provide किया जाता है अब देखें जैसे की एक महाविदाले में गरंथाले समीती होती है विशुदाले के अंदर भी library के लिए गरंथाले के लिए एक समीती मना जाती है जिसके अंदर जो उस university का जो vice chancellor होते है कुलपती इसको बोलते है वो उसका जो चेयर्मैन होते है या उनके द्वारा किसी को nominate किया जाता है ताकि वो उस library जो विशु college में जो funding है वो होती है इसी तरीके से विशुदाले गरंथाले समीती की जो funding है वो भी UGC के द्वारा या फिर किसी state government के द्वारा या फिर जो funding students से as a fees या फिर as a जुर्माना लिये जाती है उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप देखिए विशुदाले गरंथाले के प्रुस्तकाले होते हैं इसी तरीके से हमने आज सारजनी करंथाले के बारे में जाना तो सिक्षार्तियों अब हम अगले पार्ट में हम जानेंगे इसी पार्ट के दूसरे हिस्से में हम जानेंगे कि किस तरीके से विशुदाले होते हैं उसके क्या कारे होते हैं उसके क्या उदेश्य होते हैं और इसके लावा रास्ट्रे करन्थाले जो है वो क्या होते हैं और किस तरीके से बनाया जाता है उसके क्या उदेश्य होते हैं तो अभी इस भाग में इतना ही नमस्ते